नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। चीन और कांग्रेस, ये दोनों के बीच गहरा संबंध है। बार बार राहुल गांधी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर सवाल उठाते हैं, भारतीय जनता पार्टी की सरकार पर सवाल उठाते हैं कि लद्दाख में चीन ने कब्जा कर रखा है, अरुणाचल प्रदेश में चीनी घुसपैठ हो रही है। लेकिन अगर राहुल गांधी, सोनिया गांधी और पूरी कांग्रेस को देखें, इसकी सरकारों के समय के स्थितियों को देखें, तो पता चलेगा कैसे कांग्रेस चीन के साथ एक के बाद एक डील करता रहा है। और उसमें एक और सीक्रेट डील की बात अब सामने आई है। चिदम्बरम साहब बाप बेटे दोनों फंसे हुए हैं। ईडी ने फिर से पी चिदम्बरम के बेटे कार्ति चिदम्बरम को बुलाया है, पूछताछ के लिए बुलाया है, क्योंकि इस बीच ये ज्यादा समय के लिए नहीं है, बल्कि 23 दिसंबर को उन्हें बुलाया गया था और फिर से ईडी को लगा कि उनके सवाल कुछ उलझे हुए थे, उन उलझे सवालों में से कुछ सवाल और निकले हैं, इसके लिए पूछताछ करना जरूरी है। और यह मामला चीन से जुड़ा हुआ है, यानी चीन के कुछ लोगों को कार्ति चिदम्बरम और इनके सहयोगी भास्कर रमन ने मिलकर वीजा दिलवाया था और उस वीजा के लिए 50 लाख रुपए इनके अकाउंट में आए थे। ये मनी ट्रेल पकड़ा गया है, इसलिए ईडी है जो इंक्वायरी कर रही है। इससे पहले सीबीआई भी इस मामले की इंक्वायरी कर चुकी है, लेकिन यह मामला दो लोगों को गैर कानूनी तरीके से सिर्फ वीजा दिलवाने का नहीं है, सिर्फ 50 लाख रुपए का नहीं है, बल्कि यह मामला बड़ा गंभीर है कि चीन के लोगों को यहां के लिए गैर कानूनी तरीके से वीजा दिलवाना, उसमें भी पंजाब जैसे जगह पर जो सेंसिटिव एरिया माना जाता है, जहां चीन और पाकिस्तान की नजर होती है, जहां चीन के एजेंट अलग-अलग वेशभूषा में, प्रोफेशन में घूमते नजर आते हैं, उन लोगों को क्या गैर कानूनी तरीके से वीजा दिया जाना चाहिए था? यह मामला 2011 का है और 2011 में कार्ति चिदम्बरम इस वीजा विवाद में इसलिए फंसे हैं क्योंकि कार्ति चिदम्बरम की बात नहीं है, यह बात उनके पिता पी चिदम्बरम की है। पी चिदम्बरम 2008 से लेकर 12 तक गृह मंत्री रहे थे। जब शिवराज पाटिल को हटाया गया, गृह मंत्रालय की जिम्मेदारी उनसे छीनी गई, तो यूपीए वन के अंतिम समय में यानी नवंबर में 2008 में पी चिदम्बरम को बनाया गया गृह मंत्री और उसके बाद पी चिदम्बरम यूपीए वन के समय 2008 के बाद से गृह मंत्री रहे और यूपीए टू की सरकार जब बनी, मनमोहन सिंह फिर से प्रधानमंत्री बनाए गए, तो पी चिदम्बरम को फिर 2009 में गृह मंत्री बनाया गया, जो 2012 तक रहे। लेकिन इस बीच एक 2011 में कांड हुआ, कार्ति चिदम्बरम उसमें फंसे हुए थे। कार्ति चिदम्बरम जो कि उस समय कई दूसरे मामले में भी फंसे हुए थे, कई ऐसे मामले हैं जिसकी ईडी उनके खिलाफ जांच कर रही है, आईएनएक्स मामला भी है और उसके बाद एयरसेल मैक्सिस का मामला भी है जिसमें इनके खिलाफ money laundering के चार्जेस लगे हैं। यहां तक कि पी चिदम्बरम भी इन मामलों में फंसे हैं, इनके घर पर कई बार छापेमारी हो चुकी है और दोनों बाप बेटा की करतूत सिर्फ इनकी करतूत नहीं है, क्योंकि चीन के वीजा मामले में पूरी की पूरी कांग्रेस फंसी हुई है। उस समय के गृह मंत्री पी चिदम्बरम ने एक मामला सामने लाया और वो मामला था तलवंडो साहेब पावर प्रोजेक्ट के लिए। वहां पर वेदांता को एक ठेका मिला था और वो ठेका जो मिला था वहां पावर प्रोजेक्ट के लिए मिला था। उसने सब कॉन्ट्रैक्टर बनाए इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, चीन की कंपनी को यह ठेका दिया। अब देखिए, ये जो आज राहुल गांधी बार-बार कहते हैं कि चीन की कंपनियां यहां पर ठेके लेके रखी है, मोदी सरकार कोई कार्रवाई नहीं करती है, ये तथ्यों को छुपाने वाली बात है। क्योंकि इस बीच न केवल चीन के कंपनियों के ठेके कैंसिल हुए रेलवे में, पावर प्रोजेक्ट में, बल्कि वीवो के खिलाफ भी जांच चल रही है। 5G technology पर उनकी कंपनियों को बाहर कर दिया गया है, सारे ऐप प्रतिबंधित कर दिए गए हैं और इसलिए कई ऐप, टिकटॉक जैसे ऐप जो हैं उसके, वो सब बेच दिए गए। चीन की हिस्सेदारी खत्म हो गई क्योंकि भारत में इतना बड़ा मार्केट उससे बाहर हो चुका था। लेकिन यह 2011 की बात है जब वहां पर पावर प्रोजेक्ट चल रहा था और चीन की कंपनी का मानना था कि हिंदुस्तान के जो वर्कर हैं वो काम उस तेजी से नहीं कर पाते हैं जिस तेजी से होना चाहिए, इसलिए प्रोजेक्ट जो है ये पिछड़ चुका है। और तब इन लोगों ने एक नई तरकीब लाई और वो तरकीब थी कि चीन से वर्कर को लाया जाए। अब सच्चाई क्या है ये तो अब इन्वेस्टिगेशन के बाद धीरे-धीरे सामने आएगा, लेकिन इनका मानना है कि चीनी कंपनियों ने यह कहा कि हमें अपने यहां से वर्कर लाना है, इंजीनियर लाना है, लेकिन एक बात और है, चीन के जितने भी एजेंट हैं पूरी दुनिया में, चाहे यूरोप में हो, अमेरिका में हो, कनाडा में, जो कोरोना वायरस के समय चीन के एजेंटों की बात की जा रही थी, वो कनाडा के नेशनल माइक्रोबायोलॉजी सेंटर में काम कर रहे थे। ये वहां माइक्रोबायोलॉजिस्ट बन के घुसे हुए थे और एक घुसा, उसके बाद उसने वहां पर एक वैज्ञानिक से शादी की और धीरे-धीरे इंटर्न्स के नाम पर, जूनियर के नाम पर चीन के एजेंटों को वहां प्लेस किया। दुनिया में हर जगह पर चीन के एजेंट कहीं न कहीं कुछ न कुछ काम करने, प्रोफेशनल होने और कंपनी चलाने के नाम पर ही काम करते हैं। दुनिया के दूसरे भी सुरक्षा एजेंसियां एजेंट ऐसे ही करते हैं। लेकिन यह मामला 2011 में पंजाब को लेकर था और वहां पर जो चीन की कंपनी का कहना था कि हमें और वर्कर चाहिए, लेकिन कानूनी तरीके से उनको वीजा नहीं दी जा सकती, क्योंकि चीन की कंपनी अगर यहां काम करती है तो उसको भारतीय इंजीनियर और लेबर का इस्तेमाल करना पड़ेगा, वर्कर का इस्तेमाल करना पड़ेगा। वो केवल 5% एक्सपर्ट ही वहां से बुला सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं। ऐसा नहीं कि सारे के सारे प्रोजेक्ट में काम करने वाले लोग चीन के नागरिक हों, इसलिए उन लोगों को बुलाया नहीं जा सकता था। और इन लोगों ने एक कॉन्स्पिरेसी की, एक कंपनी हायर किया और उसमें पी चिदम्बरम के बेटे karti chidambaram और उनके सहयोगी एस भास्कर रमन थे। इन दोनों को चीनी कंपनी में कांटेक्ट मिला और फिर इन लोगों ने दो लोगों को अवैध तरीके से वीजा दिलवाया। चीन के लोग थे उसमें। अब ये कैसे पता चलेगा कि जो दो लोग आए थे इंजीनियर के नाम पर, वर्कर के नाम पर, एक्सपर्ट के नाम पर, उसमें से कितने चीनी एजेंट थे? क्योंकि जब आपको वीजा मिलता है, वहां काम करने का अधिकार मिल रहा है, आप महीनों तक यहां काम करने के नाम पे रहते हैं, तो उसके बाद आपके लिए मोबिलिटी की सुविधा भी रहती है। दो लोगों में से कितने लोग पावर प्लांट के लिए काम कर रहे थे और कितने लोग पूरे हिंदुस्तान में घूम घूम कर जासूसी कर रहे थे, ये पता नहीं है। लेकिन इन लोगों को वीजा दिया गया और फिर धीरे-धीरे ये मामला सामने आया जब 50 लाख के ट्रेल, मनी ट्रेल को दिखाई पड़ा और जब ये पता चला कि ये चीन की कंपनी जो पावर प्रोजेक्ट में काम कर रही है, ये कंपनी इतने चीनी लोगों को यहां कैसे ला सकती है, ये तो कानून का उल्लंघन है। तो फिर इसके इन्वेस्टिगेशन होने लगे। सीबीआई ने इसके इन्वेस्टिगेशन की जिम्मेदारी ली, चूंकि 2011 का मामला था और उसके बाद धीरे-धीरे इन लोगों ने कांग्रेस की सरकार के समय इसे दबाए रखा और जब 2014 के बाद सरकार बदली तो इन मामलों की जांच फिर से शुरू हुई। ये पहली बार नहीं था। जब पी चिदम्बरम गृह मंत्री थे तो कई ऐसे और मामले आए हैं। जब वो फिनेंस मिनिस्टर थे तो उनके खिलाफ जो शेयर के एलोकेशन में घालमेल करने का बड़ा आरोप लगा था। ये करोड़ों करोड़ का मामला था जिसमें शेयर मार्केट को ट्विस्ट किया जाता था, शेयर मार्केट में हेराफेरी की जाती थी। पहले ये लोग तय कर लेते थे किस शेयर का भाव कितना बढ़ेगा कितना घटेगा। ये करोड़ों अरबों के खेल में भी पी चिदम्बरम शामिल थे। हर जगह पर जहां जहां ये रहे वहां वहां घोटाले होते रहे, लेकिन ये घोटाला नहीं बल्कि एक सीरियस मामला है जासूसी का, क्योंकि चीन के साथ जो लगाव कांग्रेस की रही है उसको तो पी चिदम्बरम भी जानते थे। पी चिदम्बरम को यह पता था कि क्या सोनिया गांधी, राहुल गांधी उनके ऊपर सवाल उठा सकते हैं, क्योंकि चिदम्बरम उस समय गृह मंत्री थे। उनको इस बात की भी जानकारी थी कि राजीव गांधी फाउंडेशन को चीन के तरफ से जब करोड़ों रुपया का चंदा मिल रहा है तो उसकी जानकारी जब गृह मंत्रालय को है, हम उसमें कुछ नहीं कर रहे हैं, तो फिर हमारे कामों में सोनिया राहुल कैसे हस्तक्षेप कर सकते हैं। उनको यह पता था कि सोनिया गांधी, राहुल गांधी जब चीन जाकर वहां पर कांग्रेस और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के बीच एमओयू साइन करते हैं तो फिर हमें कौन सवाल करने वाला है। यही स्थिति थी कि दो जासूसों को, उसमें से कितने जासूस थे इसकी बात अभी सामने नहीं आई है, लेकिन यह मानकर चलना चाहिए कि चीन कोई भी काम सामान्य तरीके से केवल और केवल आर्थिक फायदे के लिए भारत के साथ नहीं करता, बल्कि उसके दिमाग में कुछ और रहता है। और यही वजह है कि चाहे पाकिस्तान को सपोर्ट करना हो, म्यांमार को सपोर्ट करना हो, मलेशिया को सपोर्ट करना हो, श्रीलंका को सपोर्ट करना हो, हर जगह पर चीन का एजेंडा भारत विरोधी रहता है। भारत का वो शत्रु देश है और उस शत्रु देश के साथ कांग्रेस की जो सीक्रेट डील्स चलती है, उसी डील का एक नतीजा यह है कि ये जासूसों को वीजा दे रहे थे और उस वीजा मामले में अब चिदम्बरम फंसे हुए हैं, जिसके रास्ते जब बात होगी, चर्चा होगी और फिर जब इन्वेस्टिगेशन की दिशा बदलेगी तो ये सामने आएगा कि कांग्रेस के कौन-कौन से मंत्री, उस समय के विदेश मंत्री की इसमें क्या भूमिका है और दूसरे मंत्री कैसे चीन के साथ डील करते हुए पकड़े जाते रहे हैं। इसलिए अब चिदम्बरम एक नहीं है बल्कि कई चिदम्बरम कांग्रेस के अंदर हैं, जिसका खुलासा होने वाला है, क्योंकि चीन के साथ कांग्रेस का संबंध केवल कांग्रेस तक सीमित नहीं बल्कि नेहरू गांधी परिवार से है, सोनिया गांधी और राहुल गांधी से है।
तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।